तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास टेंथ का उर्दू पढ़ने वाले हैं। जी हाँ, चैप्टर नंबर नाइन तक पढ़ाकर मैं स्टॉप की थी। आज के इस वीडियो में उसके अगले चैप्टर को पढ़ने वाले हैं और अगले चैप्टर को क्या, आज के इस एक वीडियो में तीन चैप्टर कंप्लीट करने वाले हैं। जी हाँ, दसवां, ग्यारहवां और बारहवां। बारहवां भी नहीं लिखी हूँ, वो भी मैं लिख कर मैं आप लोग को बताऊँगी। मतलब आज के इस मात्र एक वीडियो में तीन चैप्टर कंप्लीट। आप लोग क्या सोच रहे थे कि सिलेबस कंप्लीट नहीं होगा? जी नहीं, ऐसा तो कभी हो ही नहीं सकता है कि सिलेबस कंप्लीट ना हो। पूर्ण रूप से मैं पूरा का पूरा सिलेबस कंप्लीट कराती हूँ। आज तक ऐसा कभी नहीं हुआ है कि सिलेबस अधूरा छूट गया हो। आज तक ना तो ऐसा कभी हुआ है और ना ही कभी होगा। पूरा आप लोगों का सिलेबस कंप्लीट होगा। टोटल टेंथ क्लास का उर्दू का चैप्टर मैं कंप्लीट कराऊंगी। आप लोग टेंशन फ्री रहें, टेंशन ना लें। हाँ, भले ही थोड़ी सी लेट हो सकती है मेरी एंट्री, भले ही यूट्यूब पर थोड़ी सी लेट होती है, लेकिन सबसे ग्रेट होती है, कंटेंट ज़बरदस्त होता है, ठीक है ना, ये आप लोगों को पता होगा। तो थोड़ी सी लेट हो गई है, लेकिन हाँ, पूर्ण चैप्टर, पूरा सिलेबस कंप्लीट होगा। इससे आप, इस बात से आप लोग टेंशन फ्री रहें कि चैप्टर और सिलेबस कंप्लीट नहीं होगा। बेशक कंप्लीट होगा, बस आप लोग Gyapan Academy से जुड़े रहें, लाइक शेयर करते रहें ताकि मोटिवेशन बढ़े और हम लोग निरंतर क्लास लेते रहें, ठीक है ना। चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और तीनों चैप्टर को एक वीडियो में कंप्लीट कर लेते हैं। सोचिए, अगर आप लोग चाहते हैं कि नहीं हम लोग एक चैप्टर एक वीडियो में तीन चैप्टर नहीं कंप्लीट करेंगे, हम लोगों को तो हर चैप्टर का अलग अलग वीडियो चाहिए, तो कोई दिक्कत नहीं है, वो भी मैं आप लोगों को पढ़ाई हूँ। हर एक चैप्टर को एक सेपरेट वीडियो में पढ़ाई हूँ। लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दी हूँ प्लेलिस्ट का, आप लोग लिंक पर क्लिक करेंगे ना तो हर एक चैप्टर का आप लोग को एक सेपरेट वीडियो मिल जाएगा। वहाँ पर मैं हर एक चैप्टर को एकदम विस्तार से पढ़ाई हूँ, ठीक है ना। आज के इस वीडियो में हम लोग तीन चैप्टर को कंप्लीट करेंगे, प्लस जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मतलब एक भी पॉइंट छूटेगा नहीं, हर एक एक पॉइंट बता दूंगी और शॉर्टकट में बहुत ही अच्छे तरीके से चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आप लोग स्टार्टिंग में वीडियो को लाइक शेयर करके मोटिवेशन बढ़ा दें। चलिए स्टार्ट करते हैं। दसवां चैप्टर है जिसका नाम है urdu drama negari aur agahasar। टेंथ क्लास के उर्दू का चैप्टर नंबर टेन यानी कि दसवां urdu drama negari aur agahasar है, ठीक है, जो कि एक मजमून है यानी कि निबंध है। किस चीज़ पर यह मजमून लिखा गया है, ये इतना लंबा चौड़ा नाम पढ़कर आप लोग थोड़ा डर गए होंगे कि ओ माई गॉड, इतना टफ चैप्टर कहाँ से आ गया। देखिए, आप लोगों को डरने की ज़रूरत नहीं है, जब तक मैं हूँ आप लोग को एक परसेंट भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, डरने की ज़रूरत नहीं है। urdu drama negari, ड्रामा लिखने को कहा जाता है ड्रामा निगारी। तो उर्दू में ड्रामा निगारी और आगा हशर से क्या संबंध है? उर्दू में ड्रामा निगारी के ऊपर निबंध लिखा गया है और आगा हशर के ऊपर, आगा हशर कौन है, क्या वो एक ड्रामा निगार है यानी कि ड्रामा लिखते हैं तो किस तरह के ड्रामा लिखते हैं, इसी के ऊपर ये मजमून यानी कि निबंध लिखा गया है, ठीक है ना। इसमें इस चैप्टर में आप लोगों को यही चीज़ जानना है।
इस चैप्टर के जो राइटर हैं, मतलब कि इस मजमून को जो लिखने वाले हैं ना, वो है लुत्फुर रहमान। याद रखिएगा, इस चैप्टर के राइटर कौन है, वो है लुत्फुर रहमान। तो सबसे पहले चैप्टर के राइटर के बारे में जितना भी डिटेल्स आप लोगों के बुक में दिया गया है वो सारा डिटेल्स चलिए समझ लेते हैं, क्योंकि आप लोगों को पता होगा कि ज़्यादातर क्वेश्चन राइटर से ही पूछता है। तो लुत्फुर रहमान के बारे में जितना भी डिटेल्स दिया गया है मैं बोर्ड पर लिख दी हूँ और इसको हर एक पॉइंट को आप लोगों को इंपॉर्टेंट समझते हुए याद कर लेना है। समझते हैं कि लुत्फुर रहमान की पैदाइश जो है ना वो कब हुई थी। तो सबसे पहले आप लोग ये जान लीजिए कि लुत्फुर रहमान की पैदाइश उनके नानिहाल में हुई थी, छपरा ज़िला के बुनियादपुर में, ठीक है। और कब, तो उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी में इनकी पैदाइश हुई थी। आबाई वतन, भले इनकी पैदाइश हुई थी नाली इनके नानिहाल छपरा ज़िला में, लेकिन इनका जो आबाई वतन था वो रेवेंडा रेवेंडा ज़िला दरभंगा था, ठीक है ना। और इनके वालिद यानी कि पिताजी का नाम था मौलवी अब्दुल गफूर और वालिदा यानी कि माँ का नाम था बीबी आमना खातून। लुत्फुर रहमान की अगर बात करें तो इनकी इब्तदाई तालीम जो है ना, शुरुआती शिक्षा, वो छपरा ज़िला इनके नानिहाल यानी कि बुनियादपुर में ही हुई थी और इन्होंने डबल एम ए किया था। देखिए मैं लिख भी दी हूँ, डबल एम ए और पी एच डी भी किया था। यहाँ तक कि इन्होंने एम ए में गोल्ड मेडल भी हासिल किया था। सोचिए, इनको गोल्ड मेडल भी मिला था एम ए में। और तदरीसी खिदमात का आगाज़ यानी कि टीचिंग सर्विस का आगाज़ जो है ना, शुरुआत ये किए थे भागलपुर यूनिवर्सिटी से। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछ देता है और बहुत बार पूछा भी गया है ऑब्जेक्टिव में कि लुत्फुर रहमान अपने तदरीसी खिदमात का आगाज़ किस यूनिवर्सिटी से किए। ऑप्शन में दिया रहेगा भागलपुर यूनिवर्सिटी, आप लोगों को धीरे से टिक कर देना है बिना सोचे समझे, ठीक है ना, जिस भी ऑप्शन में दिखाई दे। आगे बढ़ते हैं, सदर शोबा उर्दू भागलपुर यूनिवर्सिटी के अहदे से सबकदोश हुए थे। देखिए लुत्फुर रहमान जो है ना, सदर शोबा सदर शोबा उर्दू भागलपुर यानी कि उर्दू का जो डिपार्टमेंट था वहाँ के ये सदर बनाए गए थे। भागलपुर का जो उर्दू का डिपार्टमेंट था वहाँ के ये सदर थे यानी कि प्रेसिडेंट थे और उसी ओहदे पर ये काम करते थे और उसी ओहदे से ये सुबकदोश हो गए यानी कि इनका रिटायरमेंट हो गया। उसके बाद से कोई ये जॉब नहीं किए थे, ठीक है। मज़ामीन नवेशी और शेर व शायरी से दिलचस्पी था इनका, फितरी दिलचस्पी था बचपन से ही, यानी कि तालिब इल्मी के ज़माने से ही। यानी कि लुत्फुर रहमान जब पढ़ाई लिखाई कर रहे थे, अभी इनका तालिब इल्मी स्टूडेंट लाइफ था, तालिब इल्मी के ज़माने से इनको मज़ामीन यानी कि मजमून लिखने का और शेर व शायरी करने का बहुत ज़्यादा शौक़ था, फितरी दिलचस्पी थी। और सियासत से भी इनका ख़ासा दिलचस्पी था, मतलब सियासत यानी कि पॉलिटिक्स में भी ये दिलचस्पी रखते थे। तीन इनके शेरी मजमुआ का नाम याद रखिएगा जो कि आप लोग के बुक में दिया गया है और ये सब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछ देता है, यानी कि रिटर्न क्वेश्चन में पूछ देता है कि बताइए लुत्फुर रहमान के तीन शेरी मजमुआ का नाम क्या है। और आप लोग को लिखना होता है कि लुत्फुर रहमान के तीन शेरी यानी कि तीन शेर व शायरी की किताब का नाम जो है ना वो है पहला ताज़गी बरगनवा जो कि गज़ल का किताब है, ठीक है। दूसरा है बोसा नम, ये भी गज़ल का किताब है। और तीसरा है सनम आशना, ये नज़्म का किताब है। तो ये तीन शेर व शायरी की किताब का नाम है जो कि आप लोगों को याद रखना है, रिटर्न में पूछ देता है, ठीक है ना। तनकीदी मजमुए की बात करें, तनकीद किसे कहते हैं मैं आप लोगों को बताई हूँ, ठीक है ना। खरे खोटे की पहचान करना, कोई राइटर अगर कुछ भी लिखा हो, चाहे वो अफसाना लिखा हो, नज़्म लिखा हो, गज़ल लिखा हो, कुछ भी लिखा हो, तो उसमें क्या सही है क्या गलत है, विशेषताओं और कमियों को बताना ही क्या कहलाता है, तनकीद कहलाता है। तो तनकीदी मजमुए भी है इनका, तनकीद का किताब याद रखना है। जदीदियत की जमालियत, नक़द व निगाह, ठीक है, नसर की शेरियात, शहर वफ़ा वगैरह वगैरह, ये सब क्या है इनके लुत्फ़ुर रहमान की क्या है, तनकीदी मजमुए यानी कि तनकीद का किताब है। अब बात कर लेते हैं इस चैप्टर की। तो इस चैप्टर में जो बताया गया है एकदम शॉर्ट कट में आप लोगों को बता देना चाहती हूँ। urdu drama negari के बारे में बताया गया है, ठीक है, कि ड्रामा निगारी किसे कहते हैं। देखिए, ज़िंदगी की हकीकत या फिर किस्सा कहानी को या किसी भी घटना को किरदारों के ज़रिए स्टेज पर नकल करके दिखा देना क्या कहलाता है, ड्रामा कहलाता है। और ड्रामा लिखने को कहते हैं ड्रामा निगारी। एक बार फिर से सुनिए, ज़िंदगी की हकीकत या फिर किस्सा कहानी को स्टेज पर नकल के ज़रिए दिखा देना क्या कहलाता है, ड्रामा कहलाता है। आप लोग ड्रामा देखे भी होंगे, स्कूल कॉलेज वगैरह में होता है ड्रामा, और पहले तो बहुत ज़्यादा ड्रामा चलता था, अभी धीरे धीरे ड्रामा का प्रचलन है ना वो ख़त्म होते जा रहा है, ठीक है ना। अब तो मोबाइल आ गया है, एंड्रॉयड फ़ोन, आईफोन, सभी लोग लेकर मोबाइल में ही बिजी रह रहे हैं, सब कुछ अब मोबाइल में मिल जा रहा है, गेम्स, मूवी, सीरियल्स वगैरह सब कुछ इसी में, और यूँ शॉर्ट्स देखा जा रहा है बहुत ज़्यादा, रील्स वगैरह इसी में आप लोगों को न्यूज़ भी मिल जा रहा है, हर एक चीज़, सभी इंटरटेनमेंट और जितना भी न्यूज़ है ना मोबाइल में ही मिल जा रहा है। तो अब लोग ड्रामा जो है ना, ड्रामा देखना पसंद ही नहीं कर रहे हैं, सब कुछ मोबाइल में मिल जा रहा है तो कौन जाएगा ड्रामा देखने के लिए। और इस तरह से जो लोग ड्रामा दिखाते थे और जिनका रोज़ी रोटी ड्रामा दिखाने से ही चलता था, एक तरह से वो लोग बेरोज़गार हो गए हैं, ठीक है ना। तो खैर जो भी बात हो, हम लोग यहाँ पर आते हैं। ड्रामा आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि ज़िंदगी की किस्सा कहानी या फिर ज़िंदगी की हकीकत या फिर कोई भी घटना को स्टेज पर नकल के ज़रिए किरदारों के द्वारा, यानी कि कैरेक्टर होता है, ठीक है ना, नकल के ज़रिए ज़ाहिर कर देना, दिखा देना, बता देना ही क्या कहलाता है, ड्रामा कहलाता है। और जो व्यक्ति ड्रामा लिखता है उसको कहते हैं ड्रामा निगार, और ड्रामा लिखने को कहते हैं ड्रामा निगारी। तो आगा हशर की अगर बात करें तो आगा हशर जो है ना उर्दू के बहुत बड़े ड्रामा निगार थे, यानी कि ये ड्रामा लिखा करते थे। और ड्रामा निगारी का आगाज़, यानी कि आगा हशर जो है ना ड्रामा लिखने की शुरुआत किए थे उन्नीस सौ एक में, जब सर सैयद अहमद खां की तहरीक चल रही थी। सर सैयद अहमद खां की तहरीक के बारे में तो आप लोगों को पता होगा, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी इन्होंने खोला था और जितने भी लोग थे उनको मोटिवेट किए उर्दू सीखने के लिए। देखिए अभी हम लोग जो भी उर्दू बोलते हैं, ठीक है, समझते हैं, सीखते हैं, लिखते हैं, ये इसका श्रेय जो है ना सर सैयद अहमद खां को ही जाता है। उर्दू को आगे बढ़ाने का, विस्तार करने का सबसे बड़ा योगदान सर सैयद अहमद खां का था और इन्हीं की तहरीक थी क्या, सर से अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी मतलब इन्हीं का खोला हुआ था और उस वक्त इन्हीं का तहरीक चल रहा था उन्नीस सौ एक में, ठीक है ना। और उन्नीस सौ एक में ही आगा हशर कश्मीरी जो है ना ड्रामा लिखने की शुरुआत किए थे और बहुत बड़े ये ड्रामा निगार बने। उर्दू का इनका आगा हशर को ना उर्दू का शेक्सपियर कहा जाने लगा, उर्दू का शेक्सपियर। सोचिए आगा हशर को लोग क्या कहने लगे, उर्दू का शेक्सपियर। बहुत बड़ी बात है। हाँ, कुछ लोग थे जो कि आगा हशर कश्मीरी से जलते थे और वो लोग बोलते हैं कि ये आगा हशर कश्मीरी ये तो एकदम बकवास ड्रामा लिखता है। मतलब कुछ लोग इनसे जलते थे और जलने को जैसे ये लोग चाहते थे ना कि आगा हशर किसी भी तरह मतलब फेमस ना हो, इसको खींच खींच कर मतलब पैर खींच कर और नीचे गिराओ, टांग खींचो, किसी तरह खींच खींच कर इसको नीचे गिराने की कोशिश करते थे। लेकिन उन लोगों का आगा हशर पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा, कोई इफेक्ट नहीं हुआ। आगा हशर जो है ना अपने हुनर और काबिलियत की वजह से फेमस हो रहे थे और जिस इंसान के पास हुनर और काबिलियत होना, वो अपने मेहनत के दम पर अगर सफलता को अचीव कर रहा है ना तो उसको कोई नहीं रोक सकता, चाहे समाज में उसकी लाख बुराई कोई क्यों ना कर दे, लेकिन वो अगर अपने मेहनत से कामयाब हो रहा है तो उसको एक दिन सफलता मिलने से कोई नहीं रोक सकता है, ठीक है ना। तो ये सबसे बड़ी बात है। आगा हशर कश्मीरी ड्रामा लिखते थे, कुछ लोग थे जो इनसे जलते थे और इनको टांग खींचकर पीछे मतलब करना चाहते थे, लेकिन ये अपने हुनर और काबिलियत से ड्रामा लिखना नहीं छोड़े, लिखते ही गए लिखते गए और ये देखिए उर्दू के शेक्सपियर कहे जाने लगे, ठीक है ना। आगा हशर कश्मीरी के साथ दो और भी लोग थे जो कि ड्रामा लिखा करते थे, जैसे कि बेताब दहलवी और एहसन लखनवी, लेकिन ये भी बहुत अच्छे ड्रामा निगार थे, लेकिन इन दोनों को उतनी मकबूलियत नहीं हासिल हुई जितनी आगा हशर कश्मीरी को हासिल हुई थी, ठीक है ना। ये बहुत ज़्यादा फेमस हुए थे, उर्दू का शेक्सपियर इनको कहा जाने लगा। ये याद रखिएगा, ऑब्जेक्टिव में पूछ देता है कि उर्दू का शेक्सपियर किसे कहते हैं, ठीक है, या फिर आगा आगा हशर कश्मीरी को क्या कहा जाता है, तो उर्दू का शेक्सपियर है। जिस तरह से भी क्वेश्चन पूछे आप लोग को हंड्रेड परसेंट सही टिक करके आना है। आगे बढ़ते हैं, आगा हशर कश्मीरी के ड्रामों का नाम याद रखिएगा, असीर हिर्स, शहीद नाज, मारे आस्तीन, ख्वाब हस्ती, खूबसूरत बला, यहूदी की लड़की, रुस्तम व सहराब और सिल्वर किंग। ये जितने भी हैं ना, ये सभी के सभी क्या है, आगा हशर कश्मीरी द्वारा लिखे गए ड्रामों के नाम हैं, ठीक है ना। अब इसमें से कोई भी एक ड्रामा उठा लेगा, बोलेगा कि सिल्वर किंग के ड्रामा निगार कौन है, लो, और ऑप्शन में दिया रहेगा आगा हशर कश्मीरी, तो आप लोग को ये सभी याद रहेंगे तभी तो आप लोग बता पाएंगे ना कि ये सभी ड्रामा के जो ड्रामा निगार हैं वो आगा हशर कश्मीरी है। तो याद रखिएगा, इसको एक बार ध्यान से देख लीजिए, इसमें से कोई भी एक ड्रामा उठाकर पूछ सकता है कि इस ड्रामा के ड्रामा निगार कौन है। ऑप्शन में दिया रहेगा आगा हशर कश्मीरी, आप लोग को धीरे से टिक कर देना है। ये इसलिए मैं बता रही हूँ क्योंकि क्वेश्चन बहुत बार पूछे गए हैं, ठीक है ना। जहाँ जहाँ से जिस जिस तरह से क्वेश्चन पूछे गए हैं आप लोगों के एग्जाम में और जिस जिस तरह से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं वहाँ वहाँ पर मैं आप लोगों को नोक कर देती हूँ, और जो स्टूडेंट समझदार होगा वो तो जहाँ जहाँ पर मैं नोक करती हूँ उसको तुरंत ही याद कर लेता होगा।
क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है जहाँ पर मैं मेनोक करती हूँ, ठीक है ना। चलिए यहाँ पर हो गया चैप्टर नंबर टेन कंप्लीट, दसवां चैप्टर पूर्ण रूप से कंप्लीट हो गया। इसके अलावा और कुछ नहीं है आप लोग के चैप्टर में, हर एक चीज़ बता दी। अब इससे जितना भी कुछ भी मैं आप लोगों को बताई ना, इससे बाहर आप लोग के एग्जाम में कुछ पूछेगा नहीं, जो भी पूछेगा इसी में से पूछेगा। आगे बढ़ते हैं, ग्यारहवें चैप्टर की बात करते हैं। ग्यारहवें चैप्टर का नाम है aryabhatt aur taregna, जो कि एक मजमून है यानी कि निबंध है। aryabhatt aur taregna के ऊपर लिखा गया है। aryabhatt आप लोग जानते हैं दुनिया के मशहूर साइंटिस्टों में से एक थे aryabhatt, ठीक है। इनकी अगर बात करें aryabhatt की पैदाइश कहाँ हुई, इनकी मृत्यु कहाँ पर हुई, तो ये बहुत मतलब जितने भी मतलब खोजकर्ता थे वो खोजने की कोशिश किए, जांच पड़ताल करने की कोशिश किए कि आखिर aryabhatt की पैदाइश कहाँ हुई, मृत्यु कहाँ हुई, कब हुई, ये पता लगाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल था। लेकिन जांच पड़ताल करने पर पता चला कि aryabhatt की पैदाइश पटना के मगरिब खगोल में चार सौ छिहत्तर ईस्वी को हुई थी। याद रखिएगा, पटना के मगरिब खगोल में चार सौ छिहत्तर ईस्वी को aryabhatt की पैदाइश हुई थी, ठीक है ना। aryabhatt दुनिया के मशहूर साइंटिस्ट, साइंटिस्ट को उर्दू में कहते हैं साइंसदां, ठीक है ना। तो दुनिया के मशहूर साइंटिस्टों में से एक थे और इन्होंने ही ज़ीरो की खोज की थी। ज़ीरो जो आप लोग ज़ीरो लिखते हैं ना, शून्य, उसकी खोज किसने किया था? aryabhatt ने किया था। दशमलव की भी खोज aryabhatt ने ही किया था। यहाँ तक कि पहले के ज़माने के लोग ये जानते थे कि पृथ्वी क्या है, चपटी है, लेकिन अपने रिसर्च से aryabhatt ने ये साबित किया और लोगों को ये बताया कि जी नहीं, पृथ्वी चपटी नहीं है बल्कि पृथ्वी गोल है, जियोड आकार है, ठीक है ना। तो aryabhatt ही थे जिन्होंने लोगों को ये बताया कि पृथ्वी चपटी नहीं है बल्कि गोल है, ठीक है ना। तो उन्हीं aryabhatt के बारे में यहाँ पर थोड़ा सा डिटेल्स दे दिया गया है। और aryabhatt से रिलेटेड है तरेगना। कैसे कैसे रिलेटेड है तरेगना? क्योंकि aryabhatt का जो रिसर्च सेंटर था ना वो तरेगना नाम के जगह पर ही था। अब समझिए कि तरेगना कहाँ पर है। उससे पहले ये जान लीजिए कि aryabhatt की वफ़ात हो गई थी पाँच सौ चौवन ईस्वी को और ये अट्ठासी साल की उम्र में इनकी मौत हुई थी, ठीक है ना, पाँच सौ चौवन ईस्वी में, ठीक। तरेगना कहाँ है समझिए। तरेगना नाम का जो जगह है ना, ये पटना शहर से 30 मीटर जुनूब में मसूरी के नज़दीक स्थित है। तरेगना नाम का जगह कहाँ है? तो पटना शहर से 30 मीटर जुनूब यानी कि दक्षिण की तरफ आ जाइए, मसूरी के नज़दीक है ये तरेगना नाम का जगह। और इसी तरेगना नाम के जगह पर जो है ना aryabhatt अपना रिसर्च सेंटर खोले थे और रिसर्च सेंटर खोलकर वहीं पर जो भी रिसर्च करना होता था रिसर्च किया करते थे। और उसी तरेगना में ही aryabhatt जो है ना अपना मशहूर किताब आर्य सिद्धांत और तंत्र लिखा था। आर्य सिद्धांत और तंत्र ये जो किताब है aryabhatt कहाँ बैठकर लिखे थे? तो तरेगना में बैठकर लिखे थे। ये क्वेश्चन पूछ सकता है, याद रखना है, ठीक है। आगे बात करें मसूरी स्टेशन। देखिए पटना और गया रेलवे लाइन में जो मसूरी स्टेशन है ना, मसूरी स्टेशन का नाम बदलकर तरेगना रख दिया गया, क्योंकि aryabhatt aur taregna ये दोनों एक दूसरे से रिलेटेड है। जो भी रिसर्च करना होता था aryabhatt तरेगना में ही किया करते थे।
तो aryabhatt के साथ साथ तरेगना भी फेमस हो गया था, इस वजह से मसूरी स्टेशन का नाम जो है ना तरेगना रखा गया। अगर बात करें तरेगना के पश्चिम में कौन सी नदी है, तो पश्चिम में जो है ना सोन नदी है, उर्दू में पश्चिम बोला जाता है, ठीक है ना। तो तरेगना में, तरेगना जो है ना ये जगह तरेगना के पश्चिम में है सोन नदी और पूरब में है पुनपुन नदी, ये याद रखिएगा। पू से पूरब और पू से पुनपुन, ये याद रखने का आप अपने खुद से कॉमन सेंस वाली बात है, ट्रिक लगा सकते हैं। तरेगना के पूरब में क्या है, पुनपुन नदी, और पश्चिम में बचा सोन नदी, तो ये याद रखना है। क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में पूछ देता है कि तरेगना के पूरब में कौन सी नदी है, ऑप्शन में दिया रहेगा पुनपुन नदी, बी में दिया रहेगा सोन नदी। ध्यान रखिएगा, पू से पूरब, पू से पुनपुन, तो पूरब में है पुनपुन नदी, पश्चिम में है सोन नदी, ठीक है। तरेगना में जो रिसर्च सेंटर खोले थे aryabhatt, और वहीं पर रिसर्च किया करते थे, दिन भर रात भर रिसर्च किया करते थे। और उन्होंने उसी तरेगना में साठ फीट की बुलंदी का एक टीला बना लिया था, साठ फीट ऊंचाई का उन्होंने एक टीला बना दिया था और उसी पर चढ़ जाते थे और बैठकर रात भर तारों और सैयारों, ग्रह और तारों को देखा करते थे और रिसर्च किया करते थे, ठीक है ना। तो ये क्वालिटी थी aryabhatt की। तो बस इतना ही आप लोगों के बुक में दिया गया है aryabhatt के बारे में डिटेल्स, इतना याद रखेंगे काफ़ी है, इससे बाहर आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा भी नहीं। अब चलिए हम लोग समझते हैं कि ग्रहण किसे कहते हैं, सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण कैसे लगता है, और 2009 ईस्वी का जो सूरज ग्रहण लगा था उसकी क्या-क्या विशेषताएं थी, ये हर एक चीज़ आप लोगों के बुक में बताया गया है। क्योंकि आप लोग जानते हैं aryabhatt साइंटिस्ट थे, दुनिया के मशहूर साइंटिस्टों में से एक, और इन्होंने जितने भी किताब लिखे थे ना उसकी हेल्प लेकर अभी के साइंटिस्ट जितने भी वैज्ञानिक हैं ना वो खोज किया करते हैं। ये बहुत बड़ी बात है। अभी के ज़माने में जिस तरह लोग सोचते हैं और दिमाग लगाते हैं, इस तरह की सोच आज से डेढ़ दो हज़ार साल पहले aryabhatt के अंदर आई थी, ठीक है ना। मतलब अभी के जनरेशन के जैसा सोच और समझ जो है ना उस वक्त aryabhatt के अंदर थी, ये बहुत बड़ी बात है, ठीक है ना। चलिए अब मैं बोर्ड मिटाती हूँ और आगे समझाती हूँ। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। अब आइए हम लोग समझते हैं कि ग्रहण किसे कहते हैं। देखिए ग्रहण हिंदी में होता है और ग्रहण उर्दू भाषा में होता है। ग्रहण और ग्रहण दोनों में अंतर है। हिंदी में बोला जाता है ग्रहण और उर्दू भाषा में बोला जाता है ग्रहण, और इंग्लिश में कहते हैं इक्लिप्स। सैयारा को इंग्लिश में कहा जाता है प्लानेट और हिंदी में कहा जाता है ग्रह। तो समझिए, सैयारा तो आप लोग जानते होंगे, प्लानेट यानी कि ग्रह को। जब किसी एक प्लानेट का कुछ भाग किसी दूसरे प्लानेट से ढक जाता है ना, या फिर आप यूँ कह सकते हैं कि किसी एक प्लानेट की परछाई किसी दूसरे प्लानेट, किसी दूसरे ग्रह पर पड़ने लगती है, तो उसी घटना को कहते हैं ग्रहण लग गया है, ठीक है। उसी को क्या कहते हैं, ग्रहण यानी कि इक्लिप्स कहते हैं, ठीक है। याद रखिएगा, किसी एक ग्रह का कुछ भाग दूसरे ग्रह से ढक जाना ही क्या कहलाता है, ग्रहण कहलाता है। अब देखिए ग्रहण दो प्रकार का होता है, एक होता है सूरज ग्रहण और दूसरा होता है चांद ग्रहण। सूरज ग्रहण को अगर आप लोग हिंदी में कहेंगे तो सूर्य ग्रहण और इंग्लिश में कहेंगे तो सोलर इक्लिप्स, और चांद ग्रहण को लूनर इक्लिप्स कहते हैं, ठीक है, और हिंदी में कह सकते हैं चंद्र ग्रहण। तो सूरज ग्रहण की बात करें कि सूरज ग्रहण कैसे लगता है, तो समझिए यहाँ पर सूरज ग्रहण किसे कहते हैं और ये कैसे लगता है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अर्थ एक प्लानिट यानी कि ग्रह है और सूरज एक तारा है, ठीक है ना। सूरज एक जगह स्थित होता है, ठीक है ना। और ये जो ग्रह है अर्थ यानी कि पृथ्वी, हम लोगों का पृथ्वी जो है ना, ये ग्रह यानी कि प्लानिट है, ये सूरज के चारों तरफ चक्कर लगाते रहता है, ये आप लोगों को पता है। तो मान लीजिए ये अर्थ है और ये सन यानी कि सूरज है। अर्थ यानी कि पृथ्वी जो है ना सूरज के चारों तरफ इस तरह चक्कर लगाती है, आप लोग जानते हैं। ये मैं चक्कर लगवा दी, ठीक है ना। मान लीजिए ये चक्कर लगा रही है पृथ्वी इस तरह इस तरह इस तरह इस तरह सूरज का चक्कर लगा रही है, ठीक है। और ये भी आप लोगों को पता होगा कि सूरज का तो पृथ्वी चक्कर लगाती है और पृथ्वी का चांद चक्कर लगाता रहता है, ठीक है ना। तो अब मान लीजिए ये जो चांद है, मैं मून लिख दी हूँ, मून जो है ना ये पृथ्वी का चक्कर लगाएगा, इस तरह मैं लगवा दी चक्कर, ठीक है ना, इस तरह इस तरह ये चक्कर लगा रहा है। अब देखिए होता क्या है कि सूरज ग्रहण किस तरह से लगता है। ये आप लोग देख रहे हैं सूरज यहाँ पर है और पृथ्वी जो है ना चक्कर लगा रही है, यहाँ पर इसकी स्थिति मैं दिखा दी हूँ। चांद क्या होता है ना, चांद चक्कर लगाते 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 सूरज और पृथ्वी के बीच में आ टपक पड़ता है। अब जब बीच में चांद आ जाता है तो देखिए होता क्या है, सूरज जिससे जो रोशनी पृथ्वी तक आ रही थी उसको कौन रोक लेता है, बीच में चांद आकर रोक लेता है। यानी कि चांद की परछाई पृथ्वी पर पड़ने लगती है और पृथ्वी पर हम लोग रहते हैं। यहाँ से जब हम लोग देखेंगे तो सूरज और पृथ्वी के बीच में क्या आ गया है, चांद आ गया है। जब हम लोग पृथ्वी से सूरज को देखेंगे तो बीच में चांद आ जाने की वजह से सूरज जो है ना वो ढका हुआ दिखता है। इसी घटना को कहते हैं कि सूरज ग्रहण लगे, यानी कि सूरज जो है ना वो ढका हुआ दिखाई दे रहा है, काला दिखाई दे रहा है, तो उसको क्या कहते हैं, सूरज ग्रहण। जब पृथ्वी और सूर्य के बीच चांद आ जाता है और चांद की परछाई पृथ्वी पर पड़ने लगती है और जब पृथ्वी से देखा जाता है तो सूरज का कुछ भाग ढका हुआ दिखाई देता है, इसी घटना को कहते हैं सूरज ग्रहण। जिस जितने जिस जिस देश में इस चांद की परछाई पड़ती है ना पृथ्वी पर, जिस देश में इस चांद की परछाई पड़ती है उस देश में कहा जाता है कि सूरज ग्रहण लगा है, ठीक है ना। ये आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा।
अब बात कर लेते हैं चांद ग्रहण की, लेकिन उससे पहले समझिए कि सूरज ग्रहण भी दो प्रकार का होता है, एक जजवी सूरज ग्रहण और दूसरा है मुकम्मल सूरज ग्रहण। ये चांद जो है ना अचानक बीच में थोड़ा ना आ गया होगा, ये चांद चक्कर लगाते लगाते पृथ्वी का बीच में अचानक थोड़ा ना आ गया होगा, धीरे धीरे आया होगा, यहाँ पर थोड़ा थोड़ा कर करके आया होगा। पहले मान लीजिए चांद यहाँ पर होगा, फिर यहाँ पर, फिर यहाँ पर, थोड़ा थोड़ा कर कर आया होगा। तो जब चांद यहाँ पर आया होगा तो सूरज का कुछ भाग ढका होगा, जब यहाँ पर आया होगा तो कुछ भाग, देखिए मान लीजिए ये चांद चक्कर लगा रहा है, ठीक है, पृथ्वी के यहाँ पर होगा, मान लीजिए, रुक जाइए एक मिनट, ये चांद है, ये अचानक यहाँ पर तो नहीं आया होगा, ये चक्कर लगा रहा होगा, लगा रहा होगा और पहले चांद यहाँ पर आया होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आने के बाद सूरज का कुछ भाग ढका होगा इस चांद से, फिर चांद और आगे आया होगा तो सूरज का कुछ भाग ढका होगा, फिर और यहाँ पर आया होगा तो कुछ भाग ढका होगा, फिर और यहाँ पर आया होगा तो कुछ भाग ढका होगा, पूरा यहाँ पर आ गया तो सूरज का पूरा भाग ढक जाता है, ठीक है ना। तो वही मैं बताना चाहती हूँ कि जब जब सूरज का कुछ भाग ढकता है ना, सूरज का कुछ भाग चांद से ढक जाता है, तो उसको कहते हैं जजवी सूरज ग्रहण, यानी कि पार्शियल सोलर इक्लिप्स, मतलब कि सूरज का कुछ भाग चांद से ढक गया है तो उसको क्या कहते हैं, जजवी सूरज ग्रहण। लेकिन जब मुकम्मल पूर्ण रूप से सूरज जो है ना चांद से ढक जाता है, यानी कि बीच में एकदम आ जाता है चांद और पूरा का पूरा चांद जो है ना सूरज को ढक लेता है, इस घटना को कहते हैं मुकम्मल सूरज ग्रहण, क्योंकि मुकम्मल तरीके से चांद जो है ना सूरज को ढक लेता है और सूरज एकदम काला दिखे, मतलब पूरा ढका हुआ दिखाई देता है, तो उसको क्या कहते हैं, मुकम्मल सूरज ग्रहण, इंग्लिश में total solar eclipse. I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब समझते हैं हम लोग कि चांद ग्रहण किसे कहते हैं, इंग्लिश में कहते हैं लूनर इक्लिप्स। देखिए सूरज ग्रहण में क्या हो रहा था, सूरज ग्रहण में हो रहा था ये कि सूरज और पृथ्वी के बीच में चांद आ जा रहा था, ठीक है, जिसके वजह से सूरज का कुछ भाग ढका हुआ दिखाई दे रहा था, मतलब चांद जो है ना सूरज को ढक दे रहा था और चांद की परछाई पृथ्वी पर पड़ने लग रही थी, तो इसको कह रहे थे हम लोग सूरज ग्रहण। चांद ग्रहण में ये होता है ना कि ये जो चांद था ये चक्कर लगाते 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 इधर आ जाता है, देख सकते हैं ये जो चांद है चक्कर लगाते लगाते इधर आ जाता है, इधर, ठीक है ना, ये, ये वाले हिस्से में। अब इसमें होता ये है कि सूरज और चांद के बीच में पृथ्वी टपक पड़ता है, और जब बीच में पृथ्वी आ गया तो सोचिए जो सूरज से किरणें आ रही थी चांद तक, उसको बीच में कौन रोक लिया, पृथ्वी रोक लिया, ठीक है ना। अब हम लोग पृथ्वी पर रहते हैं, यहाँ से देखेंगे चांद को तो चांद ढका हुआ दिखाई नहीं देगा, क्योंकि पृथ्वी तो खुद सूरज से आने वाली किरणों को रोक लिया है।
ठीक है ना। तो जब चांद और सूरज के बीच पृथ्वी आ टपक पड़ता है और पृथ्वी की परछाई चांद पर पड़ने लगती है तो इस घटना को कहते हैं कि चांद ग्रहण लग गया है, ठीक है ना। इसी को क्या कहते हैं, लूनर इक्लिप्स कहते हैं। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। देखिए ये सन है, ये चारों तरफ इस तरह चक्कर लगाए, मतलब सन के चारों तरफ ये जो पृथ्वी है ना चक्कर लगाएगी, ठीक है ना। और ये अर्थ यानी कि पृथ्वी के चारों तरफ ये चांद जो है ना ये चक्कर लगाता रहता है और चक्कर लगाते लगाते इस तरह चक्कर लगाते लगाते पृथ्वी के इधर आ जाता है चांद, ठीक है ना। अब चांद और सूरज के बीच पृथ्वी आ जाती है और पृथ्वी जो है ना क्या कर देती है, सूरज की किरणों को चांद तक जाने से रोक देती है और पृथ्वी की परछाई सूरज पर पड़ने लगती है, जिसे हम कहते हैं कि चांद ग्रहण लग गया है, यानी कि चांद काला दिखाई दे रहा है, चांद का, का, चांद का चांद जो है ना वो ढका हुआ दिखाई दे रहा है। इसी को क्या कहते हैं, लूनर इक्लिप्स, चांद ग्रहण। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। ये कंप्लीट हो गया, ग्रहण समझ गए, सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण समझ गए। अब हम लोग समझते हैं कि 2009 में जो सूरज ग्रहण लगा था उसकी क्या खसूसियत थी। 21वीं सदी का सबसे बड़ा सूरज ग्रहण था। कौन? 2009 में जो सूरज ग्रहण लगा था, 2009, 22 जुलाई 2009 को ये सूरज ग्रहण लगा था और 21वीं सदी का ये सबसे बड़ा सूरज ग्रहण था, ये याद रखिएगा। जो अमेरिका के साइंसी अदारा नासा जो है ना, नासा के एक साइंटिस्ट थे जे एंडरसन, ठीक है ना, ये 20 सालों से तहकीक कर रहे थे, रिसर्च कर रहे थे। जो 2009 में सूरज ग्रहण लगने वाला था उसके लिए जे एंडरसन जो थे वो 20 सालों से तहकीक कर रहे थे और ठीक एक साल पहले यानी कि 2009 में लगने वाला था सूरज ग्रहण, तो 2009 में लगने से ठीक एक साल पहले यानी कि 2008 में जे एंडरसन जो है ना 200 सफ़ात का यानी कि 200 पेज का एक रिपोर्ट पेश किए थे, जिसमें वो बताए थे जे एंडरसन कि 2009 का सूरज ग्रहण जो लगेगा वो कहाँ लगेगा और उसका प्रभाव किस तरह होगा, ठीक है ना। मतलब टोटल सूरज 2009 में लगने वाले सूरज ग्रहण के बारे में सारी जानकारी जो है ना उस रिपोर्ट में पेश किए थे जे एंडरसन, ठीक है ना। और उसी रिपोर्ट में लिखे थे जे एंडरसन कि 2009 में लगने वाले सूरज ग्रहण को देखने के लिए सबसे मुनासिब तरीन जगह जो है ना, सबसे अच्छा जगह वो है तरेगना। और जब तरेगना का नाम आया तो उसके साथ साथ aryabhatt का भी एक बार फिर से जिक्र होने लगा, क्योंकि तरेगना जो है ना, तरेगना में ही aryabhatt का रिसर्च सेंटर था, जैसा कि मैं आप लोगों को बताई थी। और तब आप लोग, तब सभी लोगों को पता चला कि मतलब aryabhatt जो है ना क्यों तरेगना में रहकर रिसर्च किया करते थे, क्योंकि तरेगना में हर साल मतलब पूरे के पूरे साल आसमान साफ रहता था, ठीक है ना, और रिसर्च करने में aryabhatt को आसानी होती थी। तो सभी लोगों को समझ में आया कि वाकई में मतलब aryabhatt बहुत ही मुनासिब तरीन जगह ढूंढे थे अपना रिसर्च सेंटर खोलने के लिए। तो फिर से तरेगना का नाम उभरने लगा और aryabhatt का नाम उभरने लगा, ठीक है ना। और सभी लोगों का इंतज़ार, सभी लोग इंतज़ार करने लगे 2009, 22 जुलाई 2009 की, क्योंकि उसी दिन ये सूरज ग्रहण लगने वाला था। 2009 में ये सूरज ग्रहण लगने वाला था 22 जुलाई को, और उस दिन का इंतज़ार सभी लोग करने लगे क्योंकि इक्कीसवीं सदी का सबसे बड़ा सूरज ग्रहण था, ठीक है ना। और जुलाई से ही सभी जितने भी मुल्क और गैर मुल्क में अखबारों में, न्यूज़ चैनल वगैरह पर ये खबर जो है ना छापी जाने लगी कि सबसे बड़ा सूरज ग्रहण 22 जुलाई 2009 ईस्वी को लगने वाला है और इसको देखने के लिए सबसे अच्छा जगह जो है ना वो तरेगना है। चारों तरफ ये न्यूज़ फैलने लगा और गैर मुल्क और गैर मुल्क अमेरिका के नासा, इसरो, पोलैंड में, पोलैंड यहाँ पर एक नुक्ता देना भूल गई हूँ, चलिए पोलैंड और नैनीताल के जो बड़े-बड़े रिसर्च इंस्टीट्यूट थे वहाँ के साइंटिस्ट जो है ना वो तरेगना में आने लगे, क्योंकि तरेगना ही सबसे अच्छा जगह था 2009 के सूरज ग्रहण को देखने के लिए। तो जितने भी अपने मुल्क के साइंटिस्ट थे, दूसरे मुल्क के जितने भी साइंटिस्ट थे, सभी लोग और यहाँ तक कि जो नॉर्मल लोग हैं, साधारण लोग, मतलब सभी जनता जो है ना और साइंटिस्ट तरेगना में आने लगे, इकट्ठा होने लगे। और 22 जुलाई 2009 का दिन आ ही गया। और सुबह कितना बजे लगने वाला था ये सूरज ग्रहण, तो याद रखिएगा पाँच बजकर उनतीस मिनट और अंठावन सेकंड पर ये सूरज ग्रहण लगने वाला था। और सभी लोग खास एक खास किस्म का चश्मा लगाकर इंतज़ार कर रहे थे, क्योंकि सूरज ग्रहण को नंगी आंखों से नहीं देख सकते हैं ना, उससे बहुत ही ज़्यादा हानिकारक किरणें निकलती हैं जिसकी वजह से आँख की रोशनी भी जा सकती है। इस वजह से किसी भी मतलब कोई भी ग्रहण हो नंगी आँख से नहीं देखना चाहिए, बहुत हानिकारक होता है। उसके लिए एक खास चश्मा आता है, उसको पहन कर देखिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो जितने भी साइंटिस्ट आए थे और जितने भी लोग इकट्ठा हुए, मतलब हज़ारों लाखों की तादाद में लोग जो है ना तरेगना में इकट्ठा हो गए थे सूरज ग्रहण को देखने के लिए, और सभी लोग खास किस्म का चश्मा लगाकर एकदम तैयार थे। और फाइनली सुबह पाँच बजकर उनतीस मिनट और अंठावन सेकंड का वो लम्हा आ ही गया। लेकिन उससे पहले सुनिए क्या हुआ। ठीक सूरज ग्रहण लगने से कुछ मिनट पहले, कुछ लम्हा पहले बहुत ही तेज़ आंधी तूफान आया, बहुत ही तेज़ आंधी, और मतलब इतनी तेज़ हवाएं चल रही थी और चारों तरफ अंधेरा हो गया था। ऐसा लग रहा था कि फिर से रात हो गई हो, इतना ख़तरनाक हुआ था। मतलब कि तेज़ आंधी तूफान, ठीक है, और उसके बाद से जितने भी छोटे मोटे छोटे मोटे कीड़े मकोड़े और जानवर थे सभी अपने बिल में वापस घुस गए थे। मतलब बहुत डेंजर हो गया था, मौसम बिगड़ने लगा था और चारों तरफ अंधेरा हो गया, अंधेरा ही अंधेरा, ऐसा लग रहा था कि रात हो गया हो। और इस वजह से कोई भी सूरज ग्रहण को देख नहीं पाया। जितने भी साइंटिस्ट गए थे, जितने भी लोग इकट्ठा हुए थे चश्मा लगा लगा कर सूरज ग्रहण को देखने के लिए, वो सूरज ग्रहण को नहीं देख पाए, अफसोस। और इस तरह का सूरज ग्रहण मैं आप लोग को बता दूं कि 123 सालों के बाद ही लगता है, यानी कि 2009 से लेकर 123 साल जोड़ लीजिए, 123 साल के बाद लगेगा। तो फिर से इस तरह का सूरज ग्रहण देखने के लिए 123 सालों का इंतज़ार करना पड़ेगा और पता नहीं हम लोग उस वक्त तक ज़िंदा रहेंगे कि नहीं। 123 साल कम होता है, यहाँ तक तो लोग 70 साल मुश्किल से जी पा रहे हैं, 70-80 साल।
ठीक है ना। तो अब जो अगली पीढ़ी आएगी वो देख सकेगी, ठीक है, नए नए जो साइंटिस्ट होंगे वो देख सकेंगे 123 साल के बाद सबसे बड़ा सूरज ग्रहण। और क्या पता कि उस वक्त भी उसी तरह हो जाए, तेज़ आंधी तूफान हो जाए और फिर से रात जैसा माहौल हो जाए और उस वक्त भी लोग ना देख पाए, कुछ भी हो सकता है। तो फाइनली यहाँ पर हो जाता है चैप्टर नंबर 11 कंप्लीट, ठीक है ना। 10वां और 11वां चैप्टर कंप्लीट हो गया। अब बचा है 12वां चैप्टर, तो उसको भी मैं बोर्ड मिटा कर लिख रही हूँ। पहले आप लोग ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीन शॉट। अब आइए हम लोग समझ लेते हैं लास्ट चैप्टर, जो कि इस वीडियो का लास्ट चैप्टर है, वो है 12वां चैप्टर। और इसके अगले वीडियो में हम लोग 13 चैप्टर पढ़ेंगे और हो सकेगा तो 13 से लेकर 15, 13, 14, 15 अगले वीडियो में भी 3 चैप्टर मैं कंप्लीट करा दूँ। चलिए यहाँ पर समझते हैं कि 12वें चैप्टर का नाम क्या है। इसका नाम है fehmida और मंझली बेटी हमीदा की गुफ्तगू। चैप्टर नंबर 12 का नाम बड़ा ही लंबा है, fehmida और मंझली बेटी हमीदा की गुफ्तगू। नाम पढ़कर आप लोग को लग रहा होगा कि इसमें fehmida की कोई मंझली बेटी है जिसका नाम है हमीदा, तो माँ और बेटी के बीच गुफ्तगू यानी कि कन्वर्सेशन हो रहा है। तो अगर आप लोग ऐसा सोच रहे हैं तो बिल्कुल सही सोच रहे हैं। माँ और बेटी के बीच कन्वर्सेशन गुफ्तगू है, जो कि इस चैप्टर में किस तरह से गुफ्तगू हो रही है ये बताया गया है। और ध्यान में रखिएगा ये चैप्टर एक नाविल है। नाविल किसे कहते हैं मैं बता दे रही हूँ। नाविल देखिए, किसी इंसान की ज़िंदगी में घटित हुई रियल की घटना को लिख कर जाहिर कर देना, तो उस लिखे हुए को कहते हैं नाविल। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर मेरे ज़िंदगी में किस तरह से, मेरे ज़िंदगी में क्या-क्या हुआ, एग्जाम्पल के तौर पर मान लीजिए हमारा ये चैनल है जो कि अभी 2.5 लाख सब्सक्राइबर का एक फैमिली बन चुका है, तो कैसे मैंने स्टार्ट किया, कौन-कौन सी मुसीबतों का मुझे सामना करना पड़ा और किस तरह से मुसीबतों को मैंने फेस किया, ठीक है ना, किस तरह से मैं उन मुश्किलों से लड़ी, ये मैं अपनी ज़िंदगी की घटनाओं को बताने लगी एक एक करके और आप सुन रहे हैं। और मैं आप लोगों को बताने लगी एक एक करके कि मेरे साथ क्या क्या हुआ, कौन कौन सी घटना हुई, किसने जलनशीलता से क्या क्या किया, ये हर एक चीज़ बताने लगी। और फिर मैं किस तरह से हमारा ये चैनल है इतना पॉपुलर हो गया, ठीक है ना, अभी ढाई लाख फैमिली, ढाई लाख सब्सक्राइबर का एक फैमिली बन चुका है, ठीक है ना। तो ये हर एक चीज़ बताने लगी और आप लोग सुन रहे हैं। अब सुनने के बाद आप लोग रियलाइज़ किए कि हाँ इस तरह इस तरह से हुआ होगा, ठीक है ना, यानी कि कल्पना करके अब मेरी ही कहानी को अगर आप लोग लिख देते हैं तो उसको कहते हैं नावल। मतलब कि वो जो कहानी होगी, उस नावल में जो कहानी होगी ना, वो रियल की कहानी है, सच्ची घटना है जो कि मेरी ज़िंदगी की है, तो उस लिखे हुए को क्या कहेंगे, नावल कहेंगे। तो I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा कि नावल किसे कहते हैं। नावल में रियल की घटना होती है, सच्ची घटना जो कि बहुत पहले घटित हो चुकी हो।
ठीक है ना। तो समझिए कि ये भी चैप्टर क्या है, रियल की घटना है, वाकई में इस तरह की बात एक माँ और बेटी के बीच हुई है, ठीक है ना। और इस नावल के जो नाविल निगार है, यानी कि लिखने वाले, नाविल लिख, जो व्यक्ति नाविल लिखता है ना उसको कहते हैं नाविल निगार। जिस तरह अफसाना लिखने वाले व्यक्ति को अफसाना निगार कहा जाता है, मजमून जो इंसान लिखता है मजमून लिखने वाले व्यक्ति को मजमून निगार कहते हैं, उसी तरह नाविल लिखने वाले व्यक्ति को नाविल निगार कहते हैं। तो इस चैप्टर के जो राइटर हैं नाविल निगार, वो है डिप्टी नज़ीर अहमद। और याद रखिएगा डिप्टी नज़ीर अहमद जो है ना, ये उर्दू के पहले नाविल निगार है, ये भी याद रखना ज़रूरी है। क्वेश्चन पूछ देता है कि उर्दू के पहले नाविल निगार कौन है, डिप्टी नज़ीर अहमद, यानी कि इन्होंने ही पहला नाविल लिखा और पहले नाविल निगार बन गए, ठीक है। तो सबसे पहले डिप्टी नज़ीर अहमद के बारे में जितना भी डिटेल्स आप लोगों के बुक में दिया गया है वो सभी जानना ज़रूरी है। तो चलिए समझ लेते हैं और फिर मैं आप लोगों को ये कहानी एकदम, ये जो नाविल है आखिर इसमें कहानी ही बताई गई है तो इसको हम लोग समझेंगे। समझते हैं। डिप्टी नज़ीर अहमद की पैदाइश हुई थी छः दिसंबर अट्ठारह सौ छत्तीस, छः दिसंबर अठारह सौ छत्तीस ईस्वी को ज़िला बिजनौर की अफजलगढ़ परगना की बस्ती कुरेटर में डिप्टी नज़ीर अहमद की पैदाइश हुई थी, ठीक है। इनके वालिद का नाम था सादत अली, वालिद यानी कि पिताजी का नाम क्या था, सादत अली, और इनके नाना जी का नाम था काजी ग़ुलाम अली, ठीक है ना। और इब्तदाई तालीम जो थी इनके गांव के स्कूल में ही हुई थी कुरेटर में, और वालिद से इन्होंने अरबी व फ़ारसी की तालीम हासिल की थी। डिप्टी नज़ीर अहमद जो है ना अपने पिताजी सादत अली से ही अरबी और फ़ारसी की तालीम हासिल किए थे, शिक्षा ग्रहण किए थे, और यहाँ तक कि मौलवी नसरुल्लाह से भी अरबी की मयारी किताबों की तालीम हासिल की, यानी कि मौलवी नसरुल्लाह से भी जो अरबी की स्टैंडर्ड बुक्स होती है ना उनकी तालीम हासिल किए थे डिप्टी नज़ीर अहमद। मौलवी का नाम याद रखिएगा, मौलवी नसरुल्लाह, क्वेश्चन पूछ देता है, ठीक है ना। और उसके बाद से फिर आगे की तालीम के लिए, आगे की पढ़ाई लिखाई के लिए डिप्टी नज़ीर अहमद कहाँ चले गए, तो दिल्ली चले गए। दिल्ली कब गए थे, तो 1845 में गए थे। 1845 ईस्वी में गए और जाकर दिल्ली के कॉलेज में दाखिला ले लिए, एडमिशन ले लिए, पढ़ाई करने लगे। और उसके बाद से 1845 से लेकर अठारह सौ तिरपन तक ये दिल्ली में ही मुकीम रहे, यानी कि दिल्ली में ही ये रहे थे। उसी दौरान अब्दुल खालिक की पोती से शादी हो गई इनकी, यानी कि 1845 से लेकर अठारह सौ तिरपन तक डिप्टी नज़ीर अहमद दिल्ली में ही रहे थे और उसी दौरान इनकी शादी हो गई अब्दुल खालिक की पोती से, ठीक है ना। और फिर ये हसूल माश के लिए पंजाब चले गए, यानी कि अब कमाना ज़रूरी है ज़िंदगी बसर करने के लिए, ठीक है ना, तो उसी के लिए चले गए थे ये पंजाब। और फिर कानपुर मदारिस के डिप्टी इंस्पेक्टर के ओहदे से इन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया, यानी कि कानपुर मदारिस के ये डिप्टी इंस्पेक्टर बन गए थे, यानी कि ये डिप्टी इंस्पेक्टर बने थे ना, इसीलिए इनके नाम के आगे डिप्टी लगाया जाता है, डिप्टी नज़ीर अहमद, डिप्टी इंस्पेक्टर ये बने थे। और आखिरी इनका ये आप बोल सकते हैं पोस्ट था, मतलब कि डिप्टी इंस्पेक्टर बने और उसके बाद से इसी ओहदे पर मतलब ये काम करते थे, इसी पोस्ट पर काम किए और उसके बाद से जब इस ओहदे से इन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया, यानी कि इस पोस्ट से इस्तीफ़ा दे दिया ना, उसके बाद से इन्होंने कोई जॉब नहीं किया, ठीक है ना। तो इसी वजह से आप यूँ कह सकते हैं कि इनको डिप्टी नज़ीर अहमद कहा जाता है। और उसी दौरान अठारह सौ सत्तावन की क्रांति भी हो गई थी। अठारह सौ सत्तावन में गदर का वाक़या हुआ और दिल्ली में ये फिर वापस आ गए, ठीक है ना। कानपुर मदारिस के ये डिप्टी इंस्पेक्टर हुए थे, वहाँ से इस्तीफ़ा दे देने के बाद उसी दौरान क्या हो गया, अठारह सौ अठारह सौ सत्तावन में गदर का वाक़या हो गया और ये दिल्ली फिर वापस आ गए, ठीक है। और जैसा कि मैं आप लोगों को बता दी कि डिप्टी नज़ीर अहमद जो है ना उर्दू के अव्वलीन नाविल निगार कहे जाते हैं, यानी कि उर्दू के पहले नाविल निगार है। क्वेश्चन इस तरह से भी पूछ सकता है कि उर्दू के अव्वलीन नाविल निगार कौन है, ऑप्शन में दिया रहेगा डिप्टी नज़ीर अहमद, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है इनके नाविल का नाम मैं लिख दी हूँ, नाविल जो कि इम्पॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन पूछ देता है कि डिप्टी नज़ीर अहमद के किसी दो नहीं तो तीन नाविल का नाम लिखिए, तो आप लोग को लिखना पड़ेगा। पहले नाविल का नाम मैं लिख दी हूँ मिरातुल उरूस, जो कि अट्ठारह सौ उनहत्तर ईस्वी को प्रकाशित हुआ था। निबातुन नाश ये अठारह सौ बहत्तर ईस्वी को प्रकाशित हुआ था। अब तो और ये है तीसरा तौबतुल नसूह, जो कि अठारह सौ सतहत्तर ईस्वी को प्रकाशित हुआ था। अभी जो हम लोग नाविल पढ़ने वाले हैं ये किताब तौबतुल नसूह से ही लिया गया है, ठीक है ना। और फ़साना मुब्तला ये भी नाविल का ही किताब है जो कि अठारह सौ पचासी ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। और इब्नुल वक्त ये भी जो है ना डॉक्टर डिप्टी नज़ीर अहमद का ही लिखा हुआ नाविल है। आखिरी नाविल का नाम याद रखना है, डिप्टी नज़ीर अहमद के आखिरी नाविल का नाम है रुबाए सादिका, जो कि अठारह सौ चौरासी ईस्वी को प्रकाशित हुआ था। अब बात कर लेते हैं इस चैप्टर को, फटाफट इस, इसको कंप्लीट कर लेते हैं। जैसा कि मैं आप लोगों को बताई कि ये एक नाविल है और इसमें माँ और बेटी की गुफ्तगू हो रही है। माँ का नाम है fehmid और बेटी का नाम है हमीदा। लेकिन अगर बात करें इस नाविल यानी कि इस चैप्टर के मेन कैरेक्टर की, तो इस चैप्टर का जो मेन कैरेक्टर है ना वो है नसूह। नसूह की बीवी रहती है fehmid और fehmid के हस्बैंड रहते हैं नसूह, यानी कि एक दूसरे के हस्बैंड वाइफ रहते हैं लोग। तो नसूह की बीवी हमीदा रहती है और इन दोनों मतलब fehmid और नसूह के तीन बेटे, तीन बेटे मैं बोल रही हूँ, तीन बेटी और दो बेटे रहते हैं। एक बार फिर से सुन लीजिए, नसूह जो कि इस चैप्टर का मरकज़ी किरदार है, मेन कैरेक्टर है, ठीक है ना, और उसकी बीवी है fehmid. तो नसूह और fehmid के तीन बेटी, पहली सबसे बड़ी वाली बेटी का नाम है आलिया, मंझली बेटी का नाम है हमीदा और सबसे छोटी अभी दूध पीती हुई बच्ची रहती है उसका नाम रहता है नन्ही बउआ, ठीक है ना। तो ये तीन बेटी और दो बेटे रहते हैं।
और यहाँ पर गुफ्तगू हो रही है किनके किन के बीच, तो fehmida यानी कि माँ और मंझली बेटी हमीदा के बीच। आलिया मतलब उतना ना समझ टाइप की रहती है, ठीक है ना, नहीं बोला जाता है, थोड़ा मेंटली वीक ये रहती है और उतने मतलब चीज़ों को समझ नहीं पाती है, जल्दी गुस्सा हो जाना और अपनी ही दुनिया में मग्न, दरवाज़ा बंद करके घर में अकेले रहना, इस तरह मतलब इस टाइप की कुछ लड़कियां होती है, तो उस टाइप की ये रहती है आलिया। लेकिन हमीदा बहुत चालाक रहती है, लोगों से बातें करना और मतलब सीखने और सिखाने वाली भावना इसके अंदर बहुत ज़्यादा रहती है। तो हमीदा जो है ना, हमीदा और fehmida के बीच ही गुफ्तगू हो रही है। अब देखिए कि गुफ्तगू किस तरह से स्टार्ट हो रही है। नसू, fehmida और हमीदा ये तीनों जन अपने घर में एक साथ बैठे होते हैं। गांव देहात में खटिया बोला जाता है ना, तो हो सकता है कि खटिया पर fehmida और नसू बैठे हों और हमीदा नीचे बैठी हो, जैसे भी हो, मतलब तीनों एक साथ अपने घर में बैठे हुए रहते हैं। fehmida अपने शौहर से कहती है कि ये जो आप कुछ दिनों से नमाज़ पढ़ रहे हैं ना, पढ़ना स्टार्ट कर दिए हैं, और आप के इस नमाज़ पढ़ने की वजह से आपकी बेटी जो है ना हमीदा मुझसे पूछती है कि माँ ये बाबा को हो क्या गया है, मैं देखती हूँ कि दिन में तीन चार बार वो हाथ मुँह धोते हैं, फिर चट उठाते हैं और बिछाकर खड़े हो जाते हैं हाथ बांध कर, और कुछ कुछ पढ़ते हैं और फिर गिर पड़ते हैं, आखिर ये बाबा करते क्या है। ठीक है, तो fehmida बताती है हमीदा को कि देखो बेटा, तुम्हारे अब्बा जो है ना वो नमाज़ पढ़ते हैं। तो हमीदा पूछती है कि अच्छा अम्मी जान, ये नमाज़ क्या चीज़ होती है? तो fehmida कहती है कि खुदा की इबादत करने को ही नमाज़ कहते हैं बेटा। तो हमीदा कहती है कि अच्छा अम्मी जान, ये खुदा क्या चीज़ है? अब ये सुनकर ना fehmida बहुत ही ज़्यादा चौंक जाती है, क्योंकि इसको एहसास होता है कि देखो हमीदा कितनी भोली है कि इसको इतना भी नहीं पता है कि खुदा क्या चीज़ है, मतलब खुदा किसे कहते हैं। जब ये fehmida बताती है कि अल्लाह ताला की, खुदा की इबादत करने को ही क्या कहते हैं, नमाज़ कहते हैं, खुदा की नमाज़ में इबादत की जाती है। तो इस तरह से क्वेश्चन पूछना हमीदा का कि ये खुदा क्या चीज़ होती है, ये क्वेश्चन सुनकर जो है ना fehmida चौंक जाती है कि देखो मेरी बेटी जो है ना कितनी भोली है कि इसको इतना भी नहीं पता है कि खुदा क्या चीज़ है। fehmida पूछती है हमीदा से कि, कि क्या तुमको ये भी नहीं पता कि खुदा क्या चीज़ है? तो हमीदा कहती है कि नहीं, हाँ हमने तो सुना है कि हमने कुछ लोगों को ये कसम खाते हुए सुना है कि मैं कसम खाता हूँ कि झूठ नहीं बोलूँगा, मैं कसम खाती हूँ कि चोरी नहीं करूँगा, हाँ कसम खाते हुए मैंने सुना है, तो क्या खुदा बेजान है? ये सुनकर fehmida बोलती है चुप करो, तौबा करो, खुदा बेजान नहीं है, खुदा ने हम सबको पैदा किया है और इस दुनिया में सभी को रोजी रोटी खुदा ही देता है, हम सबको खाने पीने को खुदा ही देता है। ये सुनकर हमीदा कहती है कि अच्छा अम्मी जान, हम सबको खाने के लिए खुदा देता है, ये तो बहुत अच्छी बात है।
और फिर हमीदा जो है ना नसूह से पूछती है कि अब्बा जान क्या आपको भी खुदा मतलब जो है ना खुदा आपको खाने के लिए देता है? तो अब्बू जान बोलते हैं कि हाँ। फिर हमीदा अपनी माँ से कहती है अच्छा अम्मी जान खुदा खाने के लिए देता है, कैसे देता है, जबकि तो हम लोग खुद खरीद कर लाते हैं, सब्जी फल वगैरह ख़रीद कर लाते हैं, तो खुदा किस तरह देता है खाना हम लोगों को? तो fehmida बोलती है कि खुदा की वजह से ही तो सर सब्ज़ उगते हैं, सब्जियाँ जो है ना निकलते हैं ज़मीन से, सब्जियाँ उगता है, फल निकलता है, सिर्फ खुदा के वजह से। खुदा अगर चाह दे तो ये फल सब्जियाँ पेड़ पौधे जो है ना ये कुछ भी नहीं होगा, ये खुदा की वजह से ही फल सब्जियाँ फलते फूलते हैं और जिससे हमारी रोज़ी रोटी चलती है। तब इसको समझ में आता है अच्छा। तो फिर हमीदा जो है ना अपनी माँ fehmida से कहती है अच्छा अम्मी जान खुदा तो हम लोगों को खाने पीने के लिए देता है, चलो ठीक है, लेकिन मैं देखी हूँ कि मालिक अगर अपने नौकर से नौकर को कुछ देता है तो फिर पैसे वगैरह देता है या फिर कुछ भी देता है तो उससे काम करवाता है, तो फिर खुदा क्या हम लोगों से कुछ काम करवाता है? हम लोग को खाने पीने के लिए देता है तो इसके बदले में कोई तो कोई काम करवाता होगा। तो fehmida बोलती है बिल्कुल बेशक करवाता है, अभी जो तुम अपने अब्बू को नमाज़ पढ़ते हुए देखी वही तो काम है, उसके बदले में हम लोग नमाज़ पढ़ते हैं, खुदा की इबादत करते हैं, कुरान शरीफ पढ़ना यही तो काम है। तो हमीदा बोलती है अच्छा तो अम्मी जान क्या आप खुदा की दी हुई मतलब रोज़ी रोटी को नहीं लेती हैं? क्या खुदा जो खाने पीने के लिए देता है क्या आप नहीं खाती पीती हैं? तो fehmida बोलती है बेशक हम खाते हैं। तो हमीदा कहती है अपनी माँ से तो फिर आप क्यों नहीं नमाज़ पढ़ती? जब खुदा हम लोगों को खाने के लिए देता है, खाने पीने के लिए देता है, तो हमें तो और दिल और जान और शिद्दत से उसकी इबादत करनी चाहिए कि हमको खाने पीने के लिए देता है, हम लोग को ज़िंदा रखता है, तो फिर आप अम्मी जान क्यों नहीं नमाज़ पढ़ती हैं? अब ये बात सुनकर fehmida को खुद अपने आप पर शर्म आने लगता है। सो, सोचिए यहाँ पर एक छोटी सी जो है ना लड़की है और इतनी बड़ी बड़ी बातें कर रही है जिससे खुद माँ को अपने आप पर शर्म होने मतलब शर्म आने लग रहा है। ये बहुत बड़ी बात है। सोचिए हमीदा कितनी भोली और मासूम है और कितनी शरीफ है। वो खुद बोल रही है कि खुदा जब हम लोगों को खाने पीने के लिए देता है इसके बदले में हमको इबादत करनी चाहिए और शिद्दत से इबादत करनी चाहिए, जितना ज़्यादा हो सके नमाज़ पढ़नी चाहिए, कुरान शरीफ पढ़नी चाहिए। तो फिर अम्मी जान आप क्यों नहीं पढ़ती हैं? तो fehmida बोलती है ना कि कुछ लौंडियों को नहीं देखी हो जो कि नमक हराम होती है, मालिक का दिया, दिया हुआ खाना खा लेती हैं लेकिन देहचोर होती हैं, कामचोर होती हैं। उसी तरह की लौंडी मैं भी हूँ, खुदा की लौंडी हूँ मैं।
तो हमीदा अब अपने अब्बू से पूछती है कि अब्बू जान, अच्छा क्या आप मतलब जिस जितने दिनों से आप नमाज़ पढ़ रहे हैं उसके पहले आप खुदा की दी हुई रोज़ी रोटी मतलब नहीं लेते थे? क्या खुदा के दिए हुए खाने पीने को नहीं खाते थे? तो हमीदा के जो अब्बू है नसू, वो कहते हैं बेशक हम खाते थे, उससे पहले भी खाते थे। तो हमीदा कहती है तो फिर आप पहले क्यों नहीं नमाज़ पढ़ते थे? तो हम नसू कह नसू जो है ना, यानी कि हमीदा के अब्बू बोले कि ये तो बहुत गलत बात है, हमें पहले भी पढ़ना चाहिए। हमीदा कहती है कि मैं देखी हूँ कि अगर मालिक अपने नौकरों से काम करवाता है और वो अच्छे से काम नहीं करते हैं तो वो मतलब रिश्वत क्या बोला जाता है उसको, तनख्वाह काट लेता है, ठीक है ना, और नाराज़ हो जाता है। तो क्या खुदा हम सभी लोगों से भी नाराज़ हुआ होगा? fehmida बोलती है कि नहीं, खुदा नाराज़ तो होते हैं, लेकिन ऐसा कभी नहीं होता है कि वो नाराज़ होकर या फिर गुस्से में आकर तनख्वाह काट ले। मतलब तनख्वाह का मतलब क्या, वो रोज़ी रोटी ना दे, ऐसा आज तक ना हुआ है और ना ही होगा। चाहे मतलब आप इबादत करो या फिर ना करो, खुदा का काम करो या फिर ना करो, नमाज़ पढ़ो या फिर ना पढ़ो, खुदा रोज़ी रोटी देता है, हर इंसान को रोज़ी रोटी देता है, ठीक है ना। ये बात सुनकर हमीदा कहती है तब तो हमें और शिद्दत से नमाज़ पढ़नी चाहिए। खुदा जो है ना वो हम लोग को रोज़ी रोटा रोटी देता है, हम लोग नमाज़ अदा भी नहीं करते, हम खुदा का काम नहीं भी करते हैं तो भी वो हम लोगों को रोज़ी रोटी देता है, तो हमें तो और शिद्दत से नमाज़ पढ़नी चाहिए और दिल जान लगाकर हमें नमाज़ अदा करनी चाहिए, कुरान शरीफ पढ़नी चाहिए, खुदा का इबादत करनी चाहिए। तो फिर अम्मी जान, हम भी तो खुदा का काम कर सकते हैं, हम हम भी तो अल्लाह ताला की दी हुई रोज़ी रोटी को लेते हैं, हम भी तो खाना खाते हैं, खुदा जो खाने पीने को देता है हम भी खाते हैं, और हम नमाज़ नहीं पढ़ते हैं, तो क्या खुदा हमसे नाराज़ नहीं हुआ होगा? तो fehmida बोलती है देखो नाराज़ नहीं हुआ होगा, इसलिए नहीं हुआ है खुदा तुमसे नाराज़ क्योंकि खुदा ने बच्चों के लिए नमाज़ माफ़ कर दी है। तो fehmida हमीदा कहती है क्यों माँ, बच्चों के लिए खुदा ने नमाज़ क्यों माफ़ कर दी है? तो fehmida उसकी माँ जो है वो कहती है इसलिए माफ़ कर दी है ताकि बच्चे जो है ना बड़े होकर खुदा की इबादत करें और नमाज़ पढ़ें। तो हमीदा कहती है मैं भी तो बड़ी हो गई हूँ, मैं काम कर ही लेती हूँ, तो खुदा का काम क्यों नहीं कर सकती हूँ? मैं पानी ला कर रख देती हूँ, खाना वगैरह परोस देती हूँ, अब्बू जान का काम कर लेती हूँ, तो मैं खुदा का काम क्यों नहीं कर सकती, ठीक है ना। तो fehmida बोलती है हाँ कर सकती हो, लेकिन उसमें कुछ नमाज में कुछ पढ़ना भी होता है। तो हमीदा कहती है कि हाँ अम्मी जान मैं भी देखी हूँ, अब्बू जान जो है ना हाथ पैर धोकर और खड़े हो जाते हैं, हाथ बांध कर, और वो कुछ कुछ पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं उसमें? तो fehmida बोलती है कि हाँ उसमें जो है ना पढ़ा जाता है, मतलब खुदा का शुक्रिया अदा किया जाता है, सभी एहसानों का शुक्रिया अदा किया जाता है, खुदा की तारीफ़ की जाती है, ठीक है ना, इबादत किया जाता है और सभी गुनाहों की माफ़ी मांगी जाती है खुदा से।
तो fehmida कहती है कि अच्छा ये बात है, तो जिस तरह अभी हम लोग बात कर रहे हैं क्या इसी तरह खुदा का शुक्रिया अदा किया जाता है और क्या इसी तरह बोलकर अपने गुनाहों की माफ़ी मांगी जाती है? तो fehmida बोलती है नहीं, अरबी भाषा में बोला जाता है, अरबी में हम लोग पढ़ते हैं। तो fehmida, हमीदा जो है ना वो अपनी माँ से बोलती है तो क्या माँ आपको अरबी भाषा आता है, क्या आपको अरबी आती है? तो हम fehmida कहती है नहीं, हमको तो अरबी नहीं आती है। तो हमीदा कहती है कि तो फिर क्या खुदा सिर्फ अरबी भाषा को समझता है? तो fehmida बोलती है नहीं नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है, खुदा हर भाषा को समझता है, हर मतलब अभी हम लोग बात भी कर रहे हैं ना, इस भाषा को भी समझ रहा है, सुन रहा है, यहाँ तक कि खुदा यहाँ पर भी मौजूद है। वो हर इंसान अपने अंदर अपने मन में क्या सोचता है और वो क्या चाहता है, ये हर एक चीज़ खुदा जानता है और खुदा हर भाषा को समझता है और यहाँ तक कि खुदा यहाँ पर भी मौजूद है। ये बात सुनकर हमीदा डर जाती है क्योंकि उसे लगने लगता है कि खुदा यहाँ पर भी मौजूद है। तो बेशक खुदा तो हर जगह मौजूद है। तो वो पूछती है हमीदा fehmida से कि अम्मी जान तो क्या खुदा यहाँ पर भी मौजूद है? तो fehmida बोलती है कि बेशक खुदा तो हर जगह मौजूद है। अब जो है ना हमीदा बहुत ज़्यादा डर जाती है क्योंकि उसे लगने लगता है कि वो खुदा की दी हुई रोजी रोटी को लेती है, खाना खाने पीने को खाती है और काम नहीं करती है तो खुदा नाराज़ होंगे और हमारी बातों को भी खुदा सुन रहे होंगे तो नाराज़ हो जाएंगे, ठीक है ना। इस वजह से डर जाती है हमीदा और फटाफट सर पर दुपट्टा ओढ़ लेती है और उसके बाद से चुप हो जाती है, उसके बाद से कुछ नहीं बोलती है और जाकर अपनी माँ के पैर पर सर रखकर और एकदम चुप हो जाती है, गुमसुम हो जाती है। और इस तरह थोड़े देर के बाद उसको नींद भी लग जाती है। fehmida का पैर दुख जाता है, उसके बाद से वो हमीदा को उठाती है और ले जाकर खटिए पर सुला देती है, ठीक है ना। और तब जाकर fehmida अपने हस्बैंड शौहर से नसूह से बोलती है कि देखिए कितनी छोटी सी ये लड़की और कितनी बड़े बड़ी बातें कर रही है, इसके सवालों का जवाब देना भी तो मुश्किल हो गया है। सोचिए इतनी छोटी होकर इतनी बड़ी बड़ी बातें कर रही है, हमें लगता है हमारी बेटी को कुछ हो गया है। नसूह बोलते हैं ऐसा कुछ भी नहीं है, हमारी बेटी बिल्कुल सही है और हर इंसान को ये, हर इंसान के अंदर ये होनी चाहिए कि जिस मज़हब को अपना रहा है उसके बारे में उसको पूरी जानकारी हो और वही चीज़ जो है ना, वही जानकारी हमें हमीदा को देनी चाहिए, ठीक है ना। अच्छा एक काम करो fehmida, कौन बोलता है? नसूह बोलता है अपनी वाइफ से, ठीक है ना, बोलता है नसूह अपने वाइफ से कि देखो fehmida, तुम एक काम करो, तीनों बेटियों की तालीम तुम दो और जो दोनों बेटे हैं ना उसकी तालीम मैं दूंगा, ठीक है ना। fehmida बोलती है जैसा आप कहें, ठीक है, मैं तीनों बेटियों की तालीम तरबियत मैं करूँगी और आप बेटों को पढ़ाइए लिखाइए, ठीक है ना। और यहीं पर हो जाता है इस नावल का दी एंड। और फाइनली यहाँ पर हो जाता है चैप्टर नंबर 12 कंप्लीट। एक ही वीडियो में तीन चैप्टर कंप्लीट किया। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा और समझ में आया है तो कमेंट में लिख कर ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। देखिए लाइक तो बनता है क्योंकि एक वीडियो बनाने के लिए मैं आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा एफर्ट करती हूँ, बहुत ज़्यादा मेहनत करती हूँ। तो इस मेहनत के बदले, इतना ज़्यादा एफर्ट के बदले मैं आप लोगों से सिर्फ एक रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप लोग लाइक कर दें और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे आप लोग के जितने भी दोस्त, रिश्तेदार, छोटे बड़े भाई बहन जितने भी लोग हैं आप लोग के कॉन्टैक्ट में, चारों तरफ शेयर कर दे ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। अगर आप लोग लाइक शेयर करते हैं तो मुझे लगेगा, लगेगा कि मेरी मेहनत जो है ना वो कामयाब है, मेरा मेहनत सफल रहा। तो जितना ज़्यादा हो सके लाइक करें, लाइक तो एक ही बार किया जाता है, लाइक एक बार करें और जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें। और चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो फाइनली यहाँ पर हो जाता है वीडियो का द एंड। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं और आई होप आप लोग वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लिए होंगे। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।